खबर यूपी के जनपध आयोध्या से है जहां कॉंग्रेस पार्टी के नेता राहूर गाधी की भारत जोड़ो यात्रा देश के विबिर्न राज्यों से भ्रमड करते हुए आज आयोध्या जनपध के विधान सभा बीकापुर से होते हुए लाखों की संख्या में होते हुए भरत कुंड पहुची इस दोरान कॉंग्रेस पार्टी के जिला अध्यक्ष अखलेश यादव के नेतरत में दरजनों वरिष्ट कॉंग्रेसी नेदा कॉंग्रेस पार्टी से रहे पूर्व सारसद निर्मल खत्री का फूल माला पहना कर जोड़दार स्वागत भ पतेह गंज आयोधिया के लिए रवाना हुई भारत जोड़ो यात्रा शुरू होने से पहले कॉंग्रेसियों निवंच के माध्यम से बतौर मुख्य अतिती के रूप में आए प्रदेश अध्यक्ष और प्रांती अध्यक्ष का फूल माला पहना कर जोड़दार स्वागत भी किया मीडिया कर्मियों से मुखादेब होते हुए प्रांती अध्यक्ष ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी एक हिंदुबादी पार्टी है उन्होंने कहा जिस तरह से हिमाचल प्रदेश के नतीजे सामने आए हैं उससे जाहिर होता है कि भारतिय जनता पार्टी का भाग और उन हिंदू लोगों ने भारती जनता पार्टी को ऐसा खदेड़ा ऐसा खदेड़ा वे कई नजर नहीं आ रहे हैं तो हम उनके क्या कहें संतान में फीजदी हिंदूबादी आदमियों ने हिंदूबादी पार्टी को खदेड़ना शुरू कर दिया ये देश के लिए हर खबर पर